ओनलाइन साइबर फ्रोड का एक नया मामला सामने आया है. इस बार एक महिला को ओनलाइन सर्च करना भारी पड़ गया, जिसके बाद उसे हजारों रुपे का चूना लग गया. ये मामला करनाटक से सामने आया है. यहां एक महिला के बैंक अकाउंट से स्कैमर्स ने बड़ी रकम उड़ा ली. महिला ने ओनलाइन सामान ओडर किया, लेकिन सामान खराब निकला. प्रोडक्ट रिटन करने के लिए गूगल पर कमपनी का कस्टमर केर नंबर सर्च किया. यह कॉल स्कैमर्स के पास जा पहुँचा. स्कैमर्स ने बड़ी ही चालाकी से खुद को कमपनी का रिप्रेजेंटिटिव बताया. इसके बाद रिटन के नाम पर महिला की बैंक डिटेल्स मांगी. बैंक डिटेल्स शेयर करते ही कुछ मिनिट बाद महिला के बैंक अकाउंट से 63,000 रुपे कट गए.